अलावरीबन नमस्कार दोस्तों स्वाथ आप सभी का एक बार फिर से आशी श्वाथम के साथ आड़ेटूप फॉरसाइवन हमारे से यूट्यूब प्लेटफॉम पर और आज हम लोग डिसकस करेंगे और बिया अटेंडेंट की नेक्स क्लास आप लोगों से घुजारिश रह है और 19 पार्ट में हम लोग जो मेंन फोकस करने जा रहे हैं 27 कोशन के साथ वो यहां पर रहेगा फरवरीगा अगे अगे आप लोगों से गुजारिश यही रहेगी मेरे दोस्त जितना आप शेयर कर सकते हैं प्लीज आप शेयर करना स्टार्ट करेगा ओके तो गुड बात करते हैं सबसे पहले और important हम लोग का एक batch start होने वाला है RBI attendant का उसके बारे में बता देता हूं यह 30 तारिक से batch start होने वाला है और यह जो है इसमें crash course भी आपको available कराया जा रहा है प्लस live mode discussion भी है even यह GA capsule भी आपका इसमें रहेगा code लगाएंगे यहां पर Y168 तो आपक इस batchman rule करा सकते हैं इसके इस्तिमाल करेगा Y168 आपको 78% discount यहां मिल जाएगा और यह जो financial awareness के लिए pure batch है जो running में चल रहा है warrior 6.0 है static के लिए static 2.0 है Y168 code लगाएगा यहां पर और सभी match के लिए दक्ष है English के लिए उडान है reasoning लिए शिखर है और financial awareness के लिए यह सारे foundation batches है यह सब आपको मिल जाएंगे bank maha pack में जितने भी दिखा रहा हूँ one year की membership अगर आप लोग इसे ले लेते हैं तो आपको जितने भी batches है चाहे attendant हो चाहे RBI का हो even मेरे भाई कोई भी हो SBI PO CLARK, IVPS PO CLARK, RRB PO CLARK, SO prelims, mains descriptive, interview, descriptive even कुछ भी सब कुछ cover होगा इसमें one year की membership में code लगा आपको discount मिलेगा, यहां पर 3740 के साथ 78% का discount मिल जागा, इतने का यह batch पड़ेगा, 12 month की वैलिटी के साथ, add247 application, add247.com visit करना, सबसे पहले और important सवाल की तरह बढ़ते इस पर गौर फरमाएगा, और फरमाना मेरे दोस्त त्यारत देखेगा National Statistical Office, आज सुबह सेशन में भी मैंने यह पढ़ाया था आप लोगों को, current affair के सेशन में National Statistical Office, National Statistical Office, Ministry of Statistic and Program Implementation has released Second Advance Estimate of National Income 2020, 2021 मतलब 2021 के लिए, जो GDP growth rate का projection है for second quarter, वो कितना यहाँ पर बताया गया है, तो guys, it is plus 4%, okay, it is plus 0.4%, यहाँ पर बोलाए कि जो quarter 3 है, इसमें इंडिया की GDP growth rate रही है, यह 0.4% रही थी, यह आपको याद रखना है, 0.4%, okay, NSO का कहना है कि पूरे financial year में कितने प्रतिशत रह सकती है, पूरे financial year में इंडिया की GDP growth rate रह सकती है, minus 8%, यह आपने को याद रखके चलना पड़ेगा, minus 8%, okay, minus 8%, तो National Statistical Office, National Statistical Office का क्या कहना है, कि NSO का यह कहना है कि 20-21 में growth rate रहीगी minus 8%, और 20-21 के quarter 3 में इंडिया की growth rate रही है, 0.4%, okay, यह अपने को learn करना पड़ेगा, नेक्स तूस, अगला सवाल, इंडिया ज आल राउंडर यूसफ पठान अनूंस इस retirement from all format of the game, he is a from which state, भारत के आल राउंडर, यूसफ पठान ने खेल के सभी प्रारूपों से सन्यास लेने की गोशना किया है, वह किस राजसे हैं, तो यह राजसे हैं गुजराथ से, अबी जो लेजेंड करा राधर road safety series रही थी, उस road safety series में इंडिया लेजेंड ने, शीरिलंका लेजेंड को हरा दिया था, और इंडिया लेजेंड की तरफ से जो player of the, या even कहें जो final match में player of the match रहे थे, वो यूसुफ पठान ही रहे थे, यूसुफ पठान, ओके, अपने को याद रखना है, next, financial action task force has decided to keep Pakistan on its terrorism financing grey list, financial action task force ने पाकिस्तान को अपने आतंकवाद बित्व पोश्ण grey list पर रखने का फैसला किया, financial action task force का मुख्याले कहा है, where is the headquarter of FATF, okay, so guys answer बनेगा, France के Paris में, France के Paris में, UNESCO का भी headquarter है, FATF का headquarter है, जो अभी मैंने पढ़ाया आपको, IEA का headquarter है, OECD का भी headquarter है, Organization of Economic Cooperation and Development, International Energy Agency, Financial Action Task Force, United Nations Educational Scientific Cultural Organization, इन सभी के headquarter, France के Paris में है, ध्यान से सुनिएगा, Union Minister for Finance and Corporate Affairs, Nirmala Sita Raman, has inaugurated the Competition Commission of India's Regional Office in Chinnay, जो वित्तमंत्री Nirmala Sita Raman है, उन्होंने Competition Commission of India को जो Regional Office है, उसको Chinnay में inaugurate किया, CCI was founded in which year, CCI के स्थापना के सवर्ष में की गई थी, पटावर्ट से बदाएगा, CCI के स्थापना के सवर्ष में की गई थी, in which year, Competition Commission of India was formed, जोनोंने आज morning का सेशन मिस किया है, दोस्त एक बार देखिएगा, आज मैंने morning सेशन में आपको काफी चीजों का रिवीजन कराया है, करनाड़क स्टेट कराया है, इविन उसके अलाबा हम लोगों ने देखा था, आज व्यास सम्मान किसको दिया गया है, 48th Chief Justice of India कौन होंगे, तो जोनोंने morning सेशन मिस कर दिया आज का, प्लीज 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 दोस्त, उस सेशन में एक बार जरूर जाकर देख ली जगा, तो यहाँ पर आंसर क्या बने का मेरे दोस्त, यहाँ पर आंसर बने का अपना, option number 2, 14th of October 2003, यानि कि 14 October 2003 को, 14 October 2003 को Competition Commission of India की साबना की गई थी, next, Union Minister for Finance and Corporate Affairs, निर्मला सीतर हमन participated virtually in its first G20 Finance Minister, Central Bank Governance Meeting, Under the Presidency of which country, आप लोगों पता होना चाहिए कि जो G20 Summit है 2021, यह कौन होस्ट करेगा इटली, इटली होस्ट करेगा, ओके, और इटली जब होस्ट कर रहा है तो इसका मतलब जितने भी इवेंट होंगे, उस ही की अद्धिक्षिता में होंगे, तो अंसर बनता है इटली, ओके, तो Central Bank Governance की first G20 Finance Minister की मीटिंग आ रहा ही थी इटली की अद्धिक्षिता में, इटली की Capital Rome है, Currency Euro है, and Food and Agricultural Organization, FAO, Food and Agricultural Organization, इसका Headquarter भी इटली के Rome में है, इटली के Rome में इसका Headquarter इसको आपको याद रखना है, नेक्स आगे बढ़ते अगला दिखते हैं, विश्णु नारायन, नामबुत्री हैस पास्ट अवे रिसेंट्ली, विश्णु नारायन, विश्णु नारायन नामबुत्री का हाल ही में जदन हो गया, वहे क्या थे, तो वहे एक मल्यालम पोईट थे, वहे क्या थे, कि मल्यालम पोईट थे, ये आपको याद रखता है, मल्यालम पोईट, ओके, इराकी गरीब शैवली, इराकी गरीब शैवली, has been elected as a new Prime Minister of which country? So guys, answer है, Georgia, पहला सवाल, दूसरा, what is the capital of Georgia, Georgia की capital का है, what is the capital of Georgia, what is the capital of Georgia, Georgia, Georgia की capital है Tbilisi, Tbilisi is the capital of Georgia, और करंसी यहां पर चलती है, लारी, okay, next, which bank is launched Nama Chinnai Smartcard, किस bank ने Nama Chinnai Smartcard launch किया है, तो Nama Chinnai Smartcard is launched by the ICICI bank, okay, खुशी नगर airport has got an international airport license from directed general of civil aviation It is in which state खुशी नगर airport को directed general of civil aviation से international airport license मिला है यह किस राज्य में है तो यह आपका उत्तरप्रदेश राज्य में है कहा पर है दोस्त उत्तरप्रदेश राज्य में है Directorate general of civil aviation National Science Day celebrated on which day National Science Day किस दिन celebrate किया जाता है which day is observed as the national science day so guys national science day is observed on the 28th of febru 28th of february को national science day के रूप में celebrate करते है China has regained its position as the top trading partner China has regained its position as the top trading partner of India in 2020 two way trade between India and China stood at what मेरे भाई in 2020 मलब भारत और चाइना के बीच में कुल मिलाकर जो ट्रेड रहा है वो कितना रहा था 2020 में तो आंसर बनता है 77.7 billion US dollar 77.7 billion US dollar 77.7 billion US dollar इंडिया और चाइना के बीच में टोटल ट्रेंड रहा था पिछली दो बार से दो सालों से लगाता है यहां पर USA इंडिया का biggest trading partner था अब यहां पर चाइना बन गया है Stories I must tell an actor's emotional journey is autobiography of whom Stories I must tell an actor's emotional journey किसकी आत्मकथा है एक नमबर में book and author पूछे जाते हैं तो यह आपको याद रखना है क्लियर है next answer यहां पर बनता है मेरे भाई कबीर वेदी कबीर वेदी next in which is it second edition of winter sports festival under Khelo India Games has been started किस राज में Khelo India के तहत सीतकालीन Khelo सब का दूसरा संस्क्राण शुरू किया गया था दूसरा संस्क्राण शुरू किया गया था जम्मू कश्मीर के गुलमर्ग में और Khelo India winter games का second edition जम्मू कश्मीर में हुआ और इसी event में medal tally में जो top पर रहा था वो जम्मू कश्मीर ही रहा था medal tally में कौन top पर था जम्मू कश्मीर ये भी आपको याद रखना है क्लियर है ये देखो Khelo India जो youth games है ये हर्याडा के पंचकुला में होना है fourth edition Khelo India university games करनाटका में होना है Khelo India winter games ये आपका Khelo ने जम्मू कश्मीर के जम्मू कश्मीर के गुलमर्ग में होना है जम्मू कश्मीर के गुलमर्ग में है क्लियर दोस्त next देखेंगे अगला सवाद with which with which ministry of corporate affairs signed memorandum of understanding for data exchange किसके साथ corporate mamlo के मंत्राल ने data exchange के लिए समझाओता कि आपन पर अस्ताक्षर किये है तो यहाँ पर समझाओता किया गए Central Board of Indirect Tax System Custom के साथ CBIC Indirect Tax Related Body इसने यहाँ पर इसका collaboration रहा ministry of corporate affair के साथ data exchange के regarding which state government has announced that the retirement age of state government employee has been increased from 59 to 60 years किसराजी सरकार ने घोचना की है कि करमचारियों की सेवा निवरत्ती की आयू 69 से बढ़ाकर साथ वर्ष कर दी गई है बड़ बड़ दाई मेरे भाई तो अंसर बनता है Tamil Nadu ओके Tamil Nadu यह आद रखना है आपको Second edition of Global Bio India was organized Global Bio India का दूसरा संस्कार आयुजित किया गया इसका विशे क्या है इसका विशे क्या है मेरे भाई तुम लोगों देखो PDF के लिए आशीश गौतम जीए गुरू टेलेग्राम सर्च कर लेना टेलेग्राम गुरूप मिलेगा 44,000 अस्ट्रेंड है उस वाले में ही एड़ होना आशीश गौतम जीए गुरू के नाम से मिल जाएगा इसमें आपको सारी PDF मिल जाएगे कोई भी इंफॉर्मेशन रहती है वो भी मैं इसी में अपडेट कर देता हूँ तो guys answer यहाँ पर बनता है Transforming Lives and Tagline Biosciences to Bioeconomy Transforming Lives Tagline Biosciences to Bioeconomy was the theme of the Global Bio India और इसका दूसरा संस्कान आयोजे तो किया गया था International Olympic Committee has named Brisbane Australia as the preferred bidder to host 2022 Olympic Games अभी सिर्फ इसको preferred bidder बोला है मतलब अंतरास्ती Olympic सामिती ने 2022 Olympic खेलों के लिए मेजवानी के लिए पसंदीदा बोली नगाने वाले Australia के Brisbane का नाम लिया है Brisbane Australia को यहाँ पर बोला perfect bidder रही है 32 का Olympic Games के लिए अभी यह नहीं clear है कि यही host करेगा अब ज़रा ध्यान से सुनो IOC का headquarter कहाँ पर है International Olympic Committee का यह फरवरी के MCQ चल रहा है तो आंसर बनता है Laws in Switzerland which state has launched e-parivahen व्यवस्था तो e-parivahen व्यवस्था किसने launch करिये State Transport Department की Faceless Services प्रोवाइड करने के लिए लोगों को state के regarding the driving license registration certification permit तो यह है यहाँ पर हिमाचल प्रदेश हिमाचल प्रदेश Reserve Bank of India brought which bank under its regulatory purview भारत Reserve Bank ने किस bank को अपने नियामक दाइरे में लाया है तो यह है State Bank of Sikkim Government has approved 8 toy manufacturing cluster at a cost of rupees watt to boost India's traditional toy industry सरकार ने भारत के परंपर खिलोने उद्धियों को बढ़ावा देने के लिए कितने की लागास से 8 खिलोना विनिर्मान cluster को मंजूरी दी है 2300 करोड रुपे लार्सन एन टिवरो हैस डिलीवर्ड सौवी के नाइन वजर टी 155 mm 52 केलिबर सेल्फ प्रपोर्ड गल टू इंडियन आर्मी तो दोस्त यह जो के नाइन वजर है यह कुल मिलाकर सौब बन चुकी है और सौवी डिलीवर कर दी गई इंडियन आर्मी को यह गन है और यह जो एलन टी जिसने से बनाया लार्सन टिवरो नहीं यह कब फॉर्म हुआ था तो सेवन तॉप फेव नाइंटीन 38 को अच्छा आज मैंने यह पढ़ाया था कि इंडियन कोस्ट गार्ड की एक शिप है उसको कमीशन किया गया है कहां पर कमीशन किया है क्या नेम है वैसे बनाया उसको एलन टी नहीं है इसको मॉनिंग सेशन में एक बार देख लेना next SBI payment has launched you know merchant application to expand the digitization of merchant payment in the country SBI card and payment services limited founded in which year so मेरे दोस्त यह इसकी स्थापना हुई थी 1998 में SBI cards and payment services limited की स्थापना कभूई थी 1998 में और SBI payment ने देश में merchant भूगटान के डिजल डी करनर का विस्तार करने के लिए union merchant application launch किया है who is assumed charge as the chairman of national commission for scheduled caste किसने अनुसूचित जाती के लिए रास्तिय आयो के अद्धिक्ष का पदवार ग्रहड किया है तो यह है विजय सांपला PM किसान scheme इस उद्धिशी के साथ यहाँ इस बिकम operational from यह बताएए PM किसान scheme launch with an aim to ensure life of dignity prosperity for the farmers has completed 2 years on 24th of Feb PM किसान प्रधानमंत्री किसान सम्मान निदी योजना 24 फरवरी को इसके 2 साल complete हो गए है सवाल यहाँ पर यह कि यह कब से operational हुई थी तो आंसर बनता है दोस्त एक बार है 2018 से 1 बार है 2018 से 1 अप दिसम्बर 2018 से इसको operational किया गया था इसे याद रखना which state received award for the fastest implementation of प्रधानमंत्री किसान सम्मान निदी योजना किसान सम्मान निदी योजना के सबसे तेज कार्यानवेन के लिए किस राज ने पुरुसकार प्राप्त किया तो यह है उत्तर प्रदेश इंडिया की अंकिता रहना है इनोंने अपना पहला WTA टाइटल जीता था कमिलिया राखी मोबा के साथ मिलकर पिलिप आइलेंड ट्रॉफी जो रही थी उसी इवेंट में डबल्स का डाइटल यह जो कमिला राखी मोबा है यह किस कंट्री से है यह रशिया से है यह रहा ओवरॉल सेशन क्लियर रहा होगा फिर याद रखना कि जो अटेंटेंट का बैच स्टार्ड होने वाला जिसमें मैं कैपसूल पढ़ा हूँगा डिटेल में तुम लोगों को एक चीज क्लियर करेंगे हम लोग यह आपका 30 से स्टार्ड हो रहा है इस बैच में आज ही जाकर इन्रोल करा लीजिए जिन्होंने अटेंडेंट में अभी नहीं कराया आपको कैपसूल एक बार जरूर करना चाहिए एक्जाम में जाने से पहले ओके कोड लगा ले ना Y168 Y168 ओके तो गुडबाई टेकर, all the best ध्यान रखेगा ओके टेकर दोस्तों